So hello बच्चों, this is Vijay SIR. Student, हम लोगों ने अब तक एक्सरसाइज 1.1 बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। वीडियो अगर अब तक नहीं देखे हो पिछले तो वो जरूर देख लेना, तो ही आपको ये समझेगा, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूं। इस पर्टिकुलर वीडियो में आप एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 सीखने वाले हो। उसके पहले कुछ कंसेप्ट सिखा लेते हैं ताकि एक्सरसाइज बहुत अच्छे से समझ जाए। तो हमारा टॉपिक देखो क्या है आज का, डेरिवेटिव्स ऑफ इनवर्स फंक्शन। तो सबसे पहला चीज, what is inverse function, what is inverse function. ये चीज आप फंक्शंस में पढ़े हो, मैं ज्यादा डेप्थ में नहीं जाऊंगा, इलेवेंथ का कंटेंट है वो। तो एक एग्जांपल के तौर पे अपना y अगर f of x है, अपना y अगर f of x है तो ये y invertible कब होगा? इन्वर्टिबल मतलब ऐसा फंक्शन जिसका इनवर्स फाइंड कर सकते हैं। तो ये इन्वर्टिबल कब होगा? जब ये one to one, one one function और ऑन टू फंक्शन, जब ये दोनों होगा। दोनों होने का मतलब इसको हम लोग बोलते हैं बाइजेक्टिव होगा। ये फंक्शन अगर बाइजेक्टिव होगा तो ही इनवर्स निकलेगा इसका, ठीक है। तो ऐसे फंक्शंस जो बाइजेक्टिव हो उन लोगों का डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं हम लोग, देखो y क्या बोला f of x, तो x क्या आएगा f inverse of y। x क्या आ जाएगा आपका f inverse of y, मतलब x जो है वो इनवर्स फंक्शन है y का, f inverse, f inverse, x जो है वो इनवर्स फंक्शन है y के टर्म्स में, ठीक है। तो अपना एक थियरम है बच्चों कि dx by dy जो होता है ना वो होता है 1 upon dy by dx provided this denominator is not equal to 0। तो इतना आप लोगों को सोचना नहीं है, वो एंट्रेंस वगैरह का पॉइंट है कि ये जीरो नहीं आना चाहिए, वो कभी-कभी आ जाता है एंट्रेंस में। बोर्ड में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा जहां पे डिनोमिनेटर आपका जीरो के इक्वल हो, और अगर होता है तो आप लिख देने का कि ये कंडीशन नहीं होगा। क्या बोला मैंने कि dx by dy क्या होता है 1 upon dy by dx। ये फॉर्मूला आपको याद करना है, इसका प्रूफ आपको डेरिवेटिव का जब थियरम का, तीन थियरम है ना, तीनों थियरम का जब प्रूफ एक साथ दिख-, सिखाऊंगा ना उस टाइम पे बता दूंगा। यहाँ पे खाली आपको क्या याद रखना है कि y जो है वो वन टू वन फंक्शन आना चाहिए, ऑन टू फंक्शन होना चाहिए, दोनों अगर है तो उसका इनवर्स हो सकता है, तो इनवर्स का ये आपका डेरिवेटिव हो जाएगा dx by dy is equal to 1 upon dy by dx। बस ये फॉर्मूला के ऊपर पूरा एक्सरसाइज कवर होने वाला है, पूरा एक्सरसाइज, ये नहीं कि पहला क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन, हर क्वेश्चन कवर होने वाला है, ठीक है। अब इसके बाद में बच्चों इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, उनका भी डेरिवेटिव हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। जरूरत, जरूरत तो कैसा यहाँ पे नहीं है, स्टार्टिंग का पहला दूसरा क्वेश्चन में नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग डेरिवेटिव देख लो। फिर आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस मतलब आपका मैथ्स वन का चैप्टर नंबर थ्री, उसके भी कुछ फॉर्मूलाज लगने वाले हैं। वो कब बताऊंगा मैं, जब इस एक्सरसाइज में आईटीएफ आएगा ना, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का डेरिवेटिव आएगा, तब बताऊंगा मैं उसका यूज, ठीक है। फिलहाल ये खाली फॉर्मूला याद रख लो कि साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, साइन इनवर्स एक्स का, कॉस इनवर्स एक्स का, then tan inverse x, cot inverse x, sec inverse x and cosec inverse x. इसका डेरिवेटिव क्या होता है वो देखना है बच्चों। साइन इनवर्स का डेरिवेटिव और कॉस इनवर्स का सेम होता है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे माइनस आ जाता है। क्या होता है derivative? One upon square root में वन माइनस एक्स स्क्वायर, इसका आ जाएगा minus one upon square root में one minus x square. Tan inverse x का होता है one upon one plus x square, तो कॉट इनवर्स का उसी का minus, minus one upon one plus x square. Sec inverse का क्या होता है वन अपॉन एक्स रूट में एक्स स्क्वायर माइनस वन, और कोसेक इनवर्स एक्स का होता है one upon minus one upon x root में एक्स स्क्वायर माइनस वन। अगर आप एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू देखते हो तो यहाँ पे जब फॉर्मूला लिखोगे उस फॉर्मूला के टाइम पे आपको डोमेन और रेंज पता होना चाहिए इनका और इनका, ठीक है। यहाँ पे जो भी है एक्स का कंडीशन, जैसे यहाँ पे एक्स का वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में होना चाहिए, इंक्लूडिंग नहीं, इंक्लूडिंग नहीं, एक्सक्लूडिंग, मतलब माइनस वन और वन नहीं चलेगा, उनके बीच की वैल्यूज चलेगी ताकि ये रूट एग्जिस्ट हो, ठीक है। वैसे साइन इनवर्स का क्या आ जाता है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। ये सब कहाँ पे पढ़ोगे आप? इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, जो मैथ्स वन का चैप्टर नंबर थ्री है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में आईटीएफ सेक्शन में ये सब पढ़ने वाले हो। इसका जो, अ, टेक्स्ट बुक में अगर देखोगे तो कुछ कंडीशंस दिए ना, वो कंडीशन वहां पे पढ़ने वाले हो। तो यहाँ पे अपने को जरूरत नहीं है, अपने को जरूरत सिर्फ इतना है, ठीक है। तो अभी आ जाते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू एक्सरसाइज का सॉल्व करने के लिए। फिलहाल क्वेश्चन इस वीडियो में सिर्फ इतना ही क्वेश्चन करना है, सिर्फ नहीं है, वैसे तो देखोगे तो ये आठ है, ये पांच, तेरह क्वेश्चन है। ये तेरह क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर वन एक बार रीड कर लो। क्वेश्चन नंबर वन क्या बोला है, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या है question? Find the derivative of the function y is equal to f of x. मतलब y is equal to f of x का डेरिवेटिव फाइंड करना है, means they are asking for dy by dx, they are asking for dy by dx. dy by dx की जरूरत है, वो मांग रहे dy by dx, लेकिन देयर इज अ कंडीशन, एक कंडीशन दिया है। क्या दिया है condition? Using the derivative of the inverse function. मतलब आपको dy by dx निकालना है, ये तो हमको पता है, लेकिन किसका यूज करके निकालना है? इनवर्स फंक्शन के डेरिवेटिव का। इनवर्स फंक्शन मतलब क्या? इनवर्स फंक्शन मतलब x।
तो x के डेरिवेटिव का, x का डेरिवेटिव मतलब क्या, dx by dy, इसका यूज करके निकालना है। तो मैंने जो भी आपको फॉर्मूला बताया था dy dx by dy one upon dy by dx होता है, तो अगर मैं इसको लेफ्ट में लेके जाता हूँ, इसको राइट में लेके आता हूँ, तो यहाँ से मेरे को ये भी तो मिल जाएगा ना आपका dy by dx क्या मिल जाएगा मेरे को, dy by dx मिल जाएगा one upon dx by dy। मतलब मुझे इस क्वेश्चन में देखो, इस क्वेश्चन में क्या बोला है, dy by dx निकालना है, लेकिन किसका यूज करना है, इसका यूज करना है। तो कैसे करूंगा, this is equal to one upon dx by dy। सबसे पहला काम क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहला काम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर वन में, हम क्वेश्चन नंबर वन में हमको y दिया हुआ है, लेकिन जरूरत के हिसाब से, जरूरत के हिसाब से हमारा क्वेश्चन का डिमांड है, पहले आप dx by dy निकालो और उसका यूज करके dy by dx निकालो। dx by dy निकालने के लिए क्वेश्चन से x मांगना पड़ेगा और फिर देखेंगे, मतलब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वापस ये चीज समझेगा। यहां पे क्या बोला है, यहां पे क्या बोला है क्वेश्चन में, find the derivative of the inverse of the following function. यहां पे ऐसा कुछ नहीं बोला है, मतलब यहां पे आपको क्या बोला है, y और x में y is equal to something दिया है, तो इसका इनवर्स क्या आएगा, इसका इनवर्स आएगा x। मतलब इस क्वेश्चन की डिमांड है सिर्फ dx by dy, बस और कुछ नहीं। अब ये आप x को y के टर्म में कन्वर्ट करके करो, चाहे वो फॉर्मूला था ना dx by dy is equal to one upon dy by dx, वो फॉर्मूला यूज करो, दोनों चलेगा। तो फिलहाल हम लोग डायरेक्टली करेंगे कि आ, उसका यूज करेंगे, क्वेश्चन आने दो, वहां पे एक्सप्लेन करूंगा कि dy by dx का यूज करके क्यों करना है। स्टार्ट करते हैं question number one. Question number one है y is equal to root में x। क्या दिया है क्वेश्चन में, find the derivative of the function using the derivative of inverse function. मतलब पहले dx by dy निकालना है, तो पहले अगर मुझे dx by dy निकालना है तो पहले मुझे x लगेगा, तो यहाँ पे x निकालूंगा मैं। X कैसे निकालेंगे, x कैसे निकालेंगे, दोनों साइड स्क्वायरिंग करेंगे, ऑन स्क्वायरिंग। अगर मैं दोनों साइड स्क्वायरिंग करता हूं बच्चों, तो y का हो जाएगा y स्क्वायर, रूट x का हो जाएगा x। इसी को अगर मैं उल्टा लिख दिया तो that is x is equal to y square, x is equal to y square. अब यहां पे मेरे को dx by dy निकालना है, मतलब क्या करूंगा मैं, डिफ्रेंशिएट करूंगा विद रिस्पेक्ट टू y। तो ये हो जाएगा मेरा dx upon dy, this is equal to y square का क्या हो जाएगा, 2y हो जाएगा, बराबर। फिर मैं बोलूंगा कि हमने थ्योरम में पढ़ा है, we know that, पता हो तो भी नहीं पता हो तो भी, तो we know that dy by dx Is equal to one upon d x upon d y. मेरा dy by D x क्या आ जाएगा, one upon d x by d y. तो ये टू वाई उठा के अगर मैं रख देता हूं यहाँ पे तो मुझे dy by D x क्या मिल जाएगा, मुझे dy by D x मिल जाएगा one upon d y, d x by d y कितना, टू वाई, तो ये हो जाएगा two y, one upon two y. तो ये हो गया, ये हो गया वन अपॉन टू। अब मेरा question y is equal to root x था ना, बराबर, तो x की वैल्यू मैं निकाल, मतलब ये पुट कर देता हूं, सॉरी y की वैल्यू पुट कर देता हूं, क्या, रूट एक्स, तो हो जाएगा one upon two root x. तो यहां से मुझे क्या मिल जाएगा, यहां से मुझे मिल जाएगा dy by D x. ये हो गया मेरा आंसर, ठीक है। एक बार वापस देख लो, y दिया, स्क्वायरिंग किया तो y स्क्वायर आ गया x, x is equal to y square, इसी को कर देते हैं derivative with respect to y, तो dx by dy मिल गया is equal to two y. तो we know that dy by dx होता है ये, वैल्यू पुट कर दिया। अब question y is equal to root x है ना, y की वैल्यू पुट कर दो, y की जगह पे रूट एक्स पुट कर दो तो आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आया बच्चों? I hope समझा रहेगा सबको, ठीक है। सेकेंड वाला ट्राई मार सकते हो खुद से, ठीक है। आया तो अच्छी बात, नहीं आया तो उसके लिए तो मैं हूं ही, उसका टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। देखो क्या दिया क्वेश्चन में, y is equal to root में टू माइनस रूट एक्स, अपने को x निकालने की जरूरत है। तो सबसे पहला बाहर वाला अगर मेरे को रूट निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग करना पड़ेगा। मुझे क्या करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग करना पड़ेगा, ठीक है। देखो ऑन स्क्वायरिंग, तो जैसे ही मैंने स्क्वायरिंग किया तो y स्क्वायर आ जाएगा टू माइनस रूट एक्स। मुझे x की जरूरत है, इतना याद रखना। तो माइनस रूट एक्स अगर मैं लेफ्ट में लेता हूं तो रूट एक्स आ जाएगा, y स्क्वायर अगर राइट में लेता हूं तो टू माइनस वाई स्क्वायर आ जाएगा। फिर से रूट एक्स का रूट गायब करना है बच्चों, तो क्या करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग करना पड़ेगा। तो स्क्वायरिंग किया मैंने तो रूट एक्स का एक्स हो जाएगा और यहां पे होल स्क्वायर आ जाएगा, यहां पे होल स्क्वायर आ गया। अब क्या करने का सर, अब इसका डेरिवेटिव ले लो, इसको डिफ्रेंशिएट कर दो विथ रिस्पेक्ट टू y, तो x का हो जाएगा dx by dy। यहां पे मेन कौन है बच्चों, यहां पे मेन कौन है, मेन कौन है सर, पावर। तो पावर आएगा आगे, ये जो पावर है वो आ गया आगे, पावर का काम हो गया, हो गया कि बाकी है सर, बाकी है, पावर एक कम भी हो जाएगा, तो पावर का अब काम हो गया, पावर आगे आया, एक पावर कम हो गया, पावर का काम खत्म। अब क्या आएगा, अब आएगा डेरिवेटिव ऑफ ब्रैकेट। सो आपका dx by dy, आपका dx by dy क्या आ जाएगा बच्चों, ध्यान देना, two into two minus y square Two into two minus y square into इसका टू का derivative zero minus minus y square का क्या आ जाएगा, टू वाई आ जाएगा। देखो डेरिवेटिव y के रिस्पेक्ट में कर, इसलिए dy by dx नहीं आ रहा है, ठीक है। तो minus two into two minus four हो जाएगा, तो आपका dx by dy क्या आ जाएगा, dx by dy is minus four y और यहां आ जाएगा टू माइनस वाई का स्क्वायर। ये मेरे को dx by dy मिला। अब क्या करूंगा, अब मैं बोलूंगा कि we know that, क्या पता है अपने को, अपने को पता है कि dy by dx जो होता है वो होता है one upon dx by dy। क्या होता है, one upon dx by dy। तो वैल्यू पुट कर दो बस, one upon dx by dy की वैल्यू ये है, मतलब क्या, minus four y into two minus y का स्क्वायर ये है। तो ये आ जाएगा, ये आ जाएगा minus one upon four y मतलब क्या, y मतलब क्या, रूट में टू माइनस रूट एक्स, यहां से y मतलब क्या, रूट में two minus root x into, या तो y square की वैल्यू पुट करो, या तो ये ब्रैकेट देखो कहीं दिख रहा है, ब्रैकेट कहीं दिख रहा है सर, इधर दिखा, दिखा क्या, टू माइनस वाई स्क्वायर, तो टू माइनस वाई स्क्वायर की वैल्यू क्या है, रूट एक्स है, तो रूट एक्स लिख दो, समझा। अब क्या कर लेंगे, देयरफॉर आपका dy by D x आ जाएगा minus one upon four root x into root में टू माइनस रूट एक्स, समझा। रूट एक्स को पहले लिखा और ये वाला रूट को बाद में लिखा, हो गया हमारा आंसर। फाइव का दिया, स्क्वायरिंग किया, ऐसा लिखा, रूट एक्स इधर वाई स्क्वायर उधर, दोनों तरफ स्क्वायरिंग किया, ऐसा आया, फिर पावर आगे एक पावर कम, बाद में ब्रैकेट का डेरिवेटिव किया, आंसर निकाल लिया। अच्छे से देख लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये अपना क्वेश्चन, यहाँ पे क्यूब रूट दिया है, क्या दिया यहाँ पे, क्यूब रूट। तो y की value cube root of x minus two है, तो ऑन क्यूबिंग y cube क्या आ जाएगा, x minus two, minus two इधर, तो x आ जाएगा y क्यूब प्लस टू। मैं चाहूंगा वीडियो पॉज करके आप लोग खुद से कर सकते हो, ठीक है, ट्राई किया करो बच्चों। अब डेरिवेटिव कर दिया विथ रिस्पेक्ट टू y, तो dx by dy क्या आ जाएगा, थ्री वाई का स्क्वायर, बराबर। फिर बोलूंगा मैं we know that, we know that dy by dx is equal to one upon dx by dy. We know that dy by dx is equal to one upon dx by dy. dx by dy की वैल्यू अगर मैं रख, रख देता हूं वन अपॉन थ्री वाई का स्क्वायर। क्या किया मैंने, dx by dy की वैल्यू थ्री वाई स्क्वायर रख दिया, तो मेरे को dy by dx मिल गया, ठीक है। वाई स्क्वायर निकालना पड़ेगा अभी क्योंकि क्वेश्चन में है नहीं, तो मेरा dy by dx क्या आएगा बच्चों, जरा ध्यान देना, dy by dx क्या आएगा, this is equal to one upon three One upon three y square, y square है कहीं? नहीं है, तो y की वैल्यू रखो, ये y की वैल्यू रखो। Y की वैल्यू क्या है? अगर आप अच्छे से देखोगे तो, अच्छे से देखोगे तो वो x minus two raise to one by three है और उसका होल स्क्वायर। समझा क्या हुआ? इधर देखो थ्री बाहर, y मतलब ये क्यूब रूट का मतलब होता है पावर में वन बाय थ्री और होल स्क्वायर ऑलरेडी है, y square था ना इधर, इसलिए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा dy by d x is equal to one upon three into x minus two, power का पावर मल्टीप्लाई होता है तो ये हो जाएगा two by three, one by three into two क्या आ जाएगा टू बाय थ्री। अब यहाँ पे आपको ये ध्यान देना है कि डिनोमिनेटर आपका जीरो नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे x की वैल्यू टू के इक्वल नहीं होगी। और क्यूब रूट एग्जिस्ट अगर करवाना है तो क्यूब रूट तो प्लस का भी होता है माइनस का भी होता है, तो कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। टू नहीं हो सकता डिनोमिनेटर में तो x की वैल्यू। तो अपना dy by D x आ गया, ठीक है बच्चों। आगे करते हैं सॉल्व फोर्थ वाला, y is equal to log of two x minus one. अब बोलोगे सर यहाँ पे log है, इस log को कैसे भगाए? तो log को भगाने का एक रूल है, जरा ध्यान देना। वो रूल क्या है? If, if log of a to the base b is equal to m, अगर log of a to the base b m के इक्वल है बच्चों, तो यहाँ पे अगर मुझे log हटाना है ना, यहाँ पे अगर मुझे log हटाना है तो ये जो a है ये किसके इक्वल आ जाता है, b raise to m के इक्वल आ जाता है। मतलब ये जो a है, ये log जब गायब होता है तो ये बेस उधर चला जाता है और ये उसके पावर में हो जाता है। मतलब, मतलब अगर log of x to the base two, ये, ये समझ जाओ थ्री के इक्वल एक एग्जांपल, तो यहाँ पे x पता है क्या आएगा, x, x पता है क्या आएगा, ये बेस चला जाएगा उधर और ये उसके पावर में आ जाएगा, x is equal to two raise to three करके आ जाएगा। यही है आपका कंसेप्ट। तो ये कंसेप्ट को अगर मैं अपने क्वेश्चन में देखता हूं तो फिलहाल बोलोगे सर यहां तो बेस कोई है नहीं। अगर बेस कोई नहीं होता है, जिसका कोई नहीं लॉग में, उसका कौन होता है, ई होता है। मतलब natural base, log to the base e। अगर मुझे इस लॉग को हटाना है तो ये ई भाई साहब जाएंगे y के पास और बोलेंगे मैं तेरे को संभाल लेता हूं, चल तू मेरे ऊपर हो जा, e रेस टू वाई। समझ गया? ई गया उधर, y गया उसके पावर में। यहां पे कौन बचा, यहां पे बचा आपका टू एक्स माइनस वन, ठीक है। माइनस वन इधर आया तो e raise to y plus one is equal to two x, so your x will become half of e raise to y plus one.
टू गया लेफ्ट में तो अपॉन में आ गया। ये मेरे को x की वैल्यू मिली। अब इसी को मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूं विथ रिस्पेक्ट टू y। क्या आएगा बच्चों, x का आ जाएगा dx by dy, this is equal to half बाहर e रेस टू y का e raise to y, one का डेरिवेटिव जीरो, मतलब अपने को मिल गया e raise to y upon two. क्या मिल गया, dx by dy क्या मिल गया बच्चों, dx by dy क्या मिल गया, e raise to y whole upon two. यहां पे मुझे dy by dx क्या मिलेगा, यहां पे मुझे dy by dx, या फिर मैं बोल देता हूं पहले कि we know that, we know that dy by dx this is equal to 1 upon dx by dy. So this is equal to इसका रेसिप्रोकल ना, तो इसका रेसिप्रोकल क्या आएगा, 2 upon e raised to y आएगा। क्या आएगा, 2 upon e raised to y। ये अपना फाइनल आंसर। अच्छा, फाइनल आंसर के पहले e raised to y है ना, अच्छा पिछले में y की वैल्यू पुट किए थे ना, किए थे e raised to y, e raised to y ढूंढो, कहीं दिख रहा है, कहीं दिख रहा है सर, इधर दिखा, तो e raised to y की वैल्यू क्या है x के टर्म में, टू एक्स माइनस वन, तो उसकी वैल्यू रख दो, टू एक्स माइनस वन रख दो। ये आपका फाइनल आंसर हो गया। और यहाँ पे ये आपका एक फॉर्मूला के तौर पे याद रखना इस चीज को, ठीक है, हो गया आपका आंसर यहाँ पे, ठीक है बच्चों। तो देखो चार क्वेश्चन हो गया। अभी आगे के क्वेश्चन आप खुद चाहते हो तो वीडियो पॉज करके सॉल्व करो, जो नहीं आता है आपको वो वीडियो में कंटिन्यू करके देख लो। ऐसे ही देखो, खाली वीडियो देखने से या फिर किसी का लेक्चर खाली बैठने से मैथ्स में फुल मार्क्स नहीं मिलता है। जो भी अच्छे बच्चे होते हैं वो खुद पे भरोसा करते हैं। जिसका वीडियो देख रहे हो पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, समझो चीजों को और खुद से सॉल्व करते बैठो तो होगा, तो होगा 90, 95 प्लस मार्क्स तो मिलेगा, अदरवाइज मार्क्स नहीं मिलता है। ये नहीं कि हाँ अभी क्लासरूम में अगर आप बैठे हो, चलो ये तो चलो यूट्यूब पे पढ़ रहे हो ना, क्लासरूम में अगर आप बैठे हो और सामने आके टीचर बकबक करके चला गया, आपने कुछ लिखा नहीं, कुछ समझेगा, कुछ नहीं समझेगा। तो सबसे पहला चीज याद रखना, नोटबुक लेके ही वीडियो देखना है। वीडियो मतलब यूट्यूब पे अगर पढ़ रहे हो तो पढ़ रहे हो, मूवी नहीं देख रहे हो, पढ़ रहे हो। पढ़ने के लिए नोटबुक, टेक्स्ट बुक, सामने स्क्रीन सब लगेगा। ये नहीं कि स्क्रीन पे चलेगा, हाँ सर कर रहे हैं, सर को आता है, सर को नहीं सीखना है, आपको सीखना है, ठीक है, इस चीज का ध्यान देना। चलो फिफ्थ वाला, अब मुझे नहीं लगता कि क्वेश्चन बताने की भी जरूरत है, लेकिन कैसा कोई अगर बहुत वीक बच्चा है तो उसको जरूरत लगेगा, तो इसलिए बता रहा हूं। मुझे लगता है यहां तक समझ गया होगा। क्या किया मैंने, थ्री को लेफ्ट में भेजा तो ऐसा आ गया, टू को अपॉन में भेजा तो ऐसा आ गया, dx by dy क्या आ जाएगा, dx by dy आ जाएगा one upon two into one minus zero, therefore dx by dy is equal to one upon two. बस ये dx by dy आया। अब मेरे को dy by dx क्या आएगा, वो कैसे मिलेगा, we know that, We know that dy by dx is equal to 1 upon dx by dy. Dy by dx क्या आ जाएगा, 1 upon dx by dy. इसकी वैल्यू हाफ है तो ये हो जाएगा 1 upon half which will become 2। क्या आ जाएगा 2 आपका फाइनल आंसर फिफ्थ वाले का। ठीक है, ये आ गया सिक्स वाला। क्या दिया है, y is equal to e raise to x minus three. ये थोड़ा सा अरेंज करने के टाइम पे तकलीफ देने वाला है। तकलीफ से मेरा मतलब है, अभी देखो समझेगा खुद ही क्या मतलब है। E रेस टू एक्स क्या आ जाएगा, y प्लस थ्री। अब यहाँ पे x, x जो है वो जाके पेड़ के ऊपर चढ़ के बैठा है, ई के ऊपर, ऊपर है, ई के सर पे बैठा है जाके, उसको उतारना है नीचे। ऐसा पावर वाले को जो जरा भाव खाते हैं ना, नीचे नहीं आते, उनको नीचे लाने के लिए लॉग का इस्तेमाल किया जाता है। Taking log on both the side, taking log on both the sides. अगर मैं लॉग दोनों साइड लेता हूं तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा log of e raise to x और ये हो जाएगा log of y plus three. Log बोलता है चल चल आ गया आ गया, x बोलता है ठीक है भाई थोड़ी इज्जत दे देता हूं तेरे को भी, तो इज्जत दे दिया, आगे आ गया। फिर लॉग ई, लॉग ई होता है वन। अब x हंस रहा था, मेरे को तो आगे बुला लिया और खुद वन बन के भाग रहा है, बराबर। X इंटू वन, x खा गया उसको, x बचा। तो ये हो गया मेरे को x की value log of y plus three. अब इसी को डिफ्रेंशिएट कर दो with respect to y, differentiate with respect to y, तो x का आ जाएगा dx by dy, x का आ जाएगा dx by dy और यहाँ पे log का, log का आ जाएगा one upon y plus three, one upon y plus three. ये मेरे को dx by dy मिला। तो उसके बाद बोलूंगा we know that, यहाँ पे देखो log के बाद ब्रैकेट का डेरिवेटिव, ब्रैकेट का डेरिवेटिव y का वन, थ्री का डेरिवेटिव जीरो, इसलिए लिखा नहीं है वहां पे। We know that dy by dx, dy by dx is equal to one upon dx by dy, जो हो जाएगा one upon one upon y plus three. तो ये भाई साहब डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर वाले कहाँ चले जाएंगे, न्यूमरेटर में चले जाएंगे। तो ये y प्लस थ्री चला जाएगा ऊपर, तो वहां से मुझे dy by dx क्या मिल जाएगा, y plus three. y plus three x के टर्म में ढूंढो ढूंढो ढूंढ लिए, तो y प्लस थ्री किसका इक्वल आ जाएगा, e रेस टू x के। तो वहां पे मुझे dy by dx मिल जाएगा e रेस टू x। हो गया हमारा सिक्स्थ वाला भी। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, खाली यहाँ पे थोड़ा वो जो कन्वर्ट किया है ना उन चीजों पे ध्यान देना था, बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं है, अपने आप आंसर आते जाएगा। ठीक है, और दो बचे हैं ना इसमें, एक सेवेंथ वाला और एक एट्थ वाला, देखते हैं। यहाँ पे भी देखो x का जो चीज है, मतलब x का जो टर्म है वो जाके e के सर के ऊपर बैठा हुआ है, तो सर के ऊपर बैठा है मतलब log लेना पड़ेगा। तो taking log on both the side, तो ये हो जाएगा log y this is equal to, this is equal to log of e raise to two x minus three. जो पावर में रहता है उनको log आगे बुला लेता है, बराबर। तो log y क्या आ जाएगा, ये, ये पावर में है ना, ये आगे आ जाएगा, तो हो जाएगा two x minus three into log e, और log e का वैल्यू होता है वन, तो ये हो जाएगा log y is equal to two x minus three into one, therefore log y is equal to two x minus three. Minus three को लेफ्ट में लेके आओगे तो थ्री प्लस log y लिख लेता हूं, ज्यादा सही दिखेगा, three plus log y this is equal to two x, two को अपॉन में ले लिया तो x आ जाएगा मेरे पास one upon two, three plus log y, three plus log y। ठीक है, एक बार देख लो क्या किया, log y power आगे, ठीक है, log e का value one as it is, minus three गया उधर प्लस हो गया, टू एक्स की वैल्यू, बाद में x क्या मिल गया बच्चों, half of three plus log y. अब इसी को डिफ्रेंशिएट कर देते हैं हम लोग, डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विथ रिस्पेक्ट टू y। तो मेरा dx by dy क्या आ जाएगा, मेरा dx by dy आ जाएगा, हाफ बाहर है, थ्री का derivative zero plus log y का डेरिवेटिव वन अपॉन वाई, तो मुझे, मुझे dx by dy मिल जाएगा वन अपॉन टू वाई। क्या मिल जाएगा बच्चों, वन अपॉन टू वाई। फिर क्या बोलूंगा, we know that, हमको पता है, क्या पता है कि dy by dx is equal to one upon dx by dy, that is two y. Question में y क्या था, e रेस टू, तो आपका dy by dx आ जाएगा two times of e raise to two x minus three. हो गया अपना आंसर सेवेंथ वाले का। इसी का एट्थ वाला ये क्वेश्चन है। फिर से लॉग, लॉग बैठा है पहले से, भगाना है तो क्या बोला था, बेस चला जाएगा उधर और वो चला जाएगा उसके पावर में, मतलब, मतलब ये हो जाएगा आपका टू रेस टू वाई और यहां पे बचेगा एक्स अपॉन टू, तो एक्स क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा two into two raise to y. यहाँ पे बेस सेम करके पावर ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं बोलता हूं कि कोई जरूरत नहीं है, जैसा है वैसा पड़े रहने दो। तो ये आ गया। अब इसी को हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे विथ रिस्पेक्ट टू वाई, तो ये हो जाएगा dx by dy is equal to two constant है बाहर आ, a raise to x का a raise to x log a होता है, तो टू रेस टू वाई का two raise to y log two हो जाएगा, बस और कुछ नहीं। ठीक है, तो, तो, तो देखते हैं dx by dy ना, तो अभी क्या हो जाएगा आपका dy by dx क्या आएगा, dy by dx one upon dx by dy, value put कर दो, सो आपका dy by dx हो जाएगा। यहाँ पे सिंस करके लिख देता हूँ क्योंकि ये फॉर्मूला के तौर पे यूज किया जा रहा है। तो one upon dx by dy की वैल्यू क्या है, two into two raise to y into log two. dx by dy से dy by dx मिल गया। अब क्या करो, टू रेस टू वाई की वैल्यू यहाँ से पुट कर दो, या तो two into two raise to y direct put कर दो। तो एक काम करो, टू रेस टू वाई की वैल्यू पुट करो, वो ज्यादा सही रहेगा। टू रेस टू वाई, तो टू रेस टू वाई क्या है, एक्स अपॉन टू है, तो ये हो जाएगा x upon two into log two. ये दोनों टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो मुझे dy by D x क्या मिला, मुझे मिल गया one upon two log, sorry two two cancel हो गया ना, one upon x into log two. इसी के साथ बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर वन खत्म होता है। अभी क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। ये क्वेश्चन में एट सब क्वेश्चंस कराया, सब कुछ समझा रहेगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना, ठीक है। चलो सॉल्व कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो ये रहा देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट वाला, y is equal to x square into e raise to. अब पहला चीज की क्वेश्चन में क्या दिया है वो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया है वो देख लेते हैं। क्या दिया है क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन में क्या बोला है अपने को कि find the derivative of inverse of the following, मतलब अपने को dy by dx का इनवर्स, मतलब y का जो इनवर्स है मतलब x, उसका डेरिवेटिव निकालना है। मतलब ये आपको dx by dy पूछ रहा है ना, तो dx by dy निकालने का दो तरीका है, एक तो y से x निकाल लो और वहाँ से dx by dy निकाल लो, वो आ जाएगा, समझा इतना। या फिर, या फिर अच्छा ये मेथड के लिए, ये मेथड के लिए x निकालना जरूरी है ना। मेरे को बताओ ये, ये भाई साहब आपको इजीली x दे देंगे क्या? पूछो उससे, x देगा इजीली? नहीं देगा। ये देगा? नहीं देगा। इसमें कोई ऐसा नहीं है जो x आपको बहुत प्यार से थमा दे, हाँ भाई ये ले x की वैल्यू ले ले y के टर्म्स में, नहीं आएगा। तो यहाँ पे मजबूरी है, यहाँ पे मजबूरी है आपकी कि आप पहले, आप पहले क्या करोगे बच्चों, आप पहले dy by dx निकालोगे और, और उसको रेसिप्रोकेट कर दोगे तो आपको dx by dy मिल जाएगा, ठीक है। मतलब क्वेश्चन नंबर टू में हमें सबसे पहले क्या करना है, dy by dx निकालना है और उसके बाद में dx by dy मिलेगा। तो y दिया हुआ है, अब, अब इसको डेरिवेटिव करना तो बचपन में ही सीख लिए थे, बराबर, बहुत छोटे से थे ना जब पहले चालू हुआ तभी, बराबर। क्या करो, सबसे पहले इसको डिफरेंशिएट लिख दो, differentiate y with respect to x, तो y का हो जाएगा dy by dx, this is equal to, यहाँ पे डेरिवेटिव आएगा u into v apply होके, क्योंकि दो लोग हैं, एक x स्क्वायर एक e रेस टू x है, तो x स्क्वायर आ जाएगा बाहर, e रेस टू x का derivative e raise to x, e raise to x का derivative e raise to x plus e raise to x बाहर, x स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x। क्या किया मैंने, एक बंदा बाहर दूसरे का डेरिवेटिव प्लस दूसरा बंदा बाहर पहले का डेरिवेटिव। यहाँ पे अगर कुछ कॉमन होता है तो कॉमन निकाल लो, क्या कॉमन आएगा, एक x कॉमन आएगा, एक e raise to x common आएगा, तो यहाँ पे बचेगा कौन, e रेस टू x तो बाहर आ गया, x स्क्वायर में से x कॉमन लिया तो यहाँ पे x बचेगा, यहाँ पे x e raise to x common लिया तो 2 बचेगा, dy by dx मिल गया। ठीक है, फिर करना क्या है, फिर बोलने का कि we know that, क्योंकि हमको पूछा तो dx by dy है ना, तो dx by dy क्या आ जाएगा, 1 upon dy by dx, that is 1 upon x into e raise to x into x plus 2। समझा क्या आ गया, dx by dy 1 upon x into e raise to x into x plus 2। हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 2 का फर्स्ट। बस ऐसा ही करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। ठीक है, इसी तरीके से सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ जो भी है कर लेते हैं। Y is equal to x into cos x, differentiate किया तो मुझे dy by dx क्या मिला, x बाहर cos x का minus sin x plus cos x बाहर x का डेरिवेटिव 1। तो यहाँ पे मुझे, मुझे dy by dx क्या मिल जाएगा, minus x sin x plus cos x, यह मिल गया मुझे dy by dx। बस अब क्या करो, इसी को उल्टा कर दो, dx by dy मिल गया, हो गया आंसर। समझ गया ना, मस्त इजी इजी क्वेश्चन है। We know that dx by dy is equal to 1 upon dy by dx, so this is equal to 1 upon minus x sin x plus cos x. This is our final answer. हो गया आंसर, समझ गया। बहुत और अच्छा लिखने का मन है तो इसको पहले लिख लो, इसको बाद में लिख लो, प्लस पहले माइनस बाद में चलेगा, इसको भी कोई मार्क्स कट करने वाला नहीं है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। मैं चाहूँगा इसको आप वीडियो पॉज करके खुद से सॉल्व करो। सॉल्व हो गया, आंसर करेक्ट मिल गया, कॉन्फिडेंस अलग ही लेवल का हो जाएगा बच्चों। डिफ्रेंशिएट किया विथ रिस्पेक्ट टू x, तो y का आ जाएगा dy by dx, this is equal to x बाहर, मतलब u बाहर v का डेरिवेटिव, तो seven raise to x log seven plus v बाहर x का डेरिवेटिव, तो x का डेरिवेटिव 1। यहाँ पे कुछ कॉमन आएगा sir, seven raise to x common आ जाएगा, तो dy by dx क्या आ जाएगा, seven raise to x common लिया, x log seven plus one, seven raise to x बाहर तो x log seven plus one आ जाएगा। अब dy by dx आ गया, फिर बोलने का we know that We know that dx by dy is nothing but 1 upon dy by dx। बस ये वैल्यू यहाँ रख दो, आपको dx by dy मिल जाएगा। तो क्या आ जाएगा आपका dx by dy बच्चों? dx by dy मिल जाएगा 1 अपॉन ये पूरा 1 upon 1 upon seven raise to x बाहर है, क्या बचा x log 7 plus 1, हो गया हमारा थर्ड वाला। ठीक है, समझ गया ना? फोर्थ वाला देखो, y is equal to x square plus log x, y is equal to x square plus log x, तो dy by dx क्या आ जाएगा आपका? Dy by dx आ जाएगा x square का 2x log x का 1 अपॉन x, तो यहाँ पे मुझे dy by dx क्या मिल जाएगा? 2x का square plus 1 whole upon x, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई किया x into two x two x square plus 1 और होल अपॉन में क्या आ गया? X आ गया। फिर बोलने का कि we know that dx by dy is equal to 1 upon dy by dx, value put करो आपका आंसर आ जाएगा। मतलब इसी का रेसिप्रोकल ना, इसी को उल्टा करके लिख दो डायरेक्ट, क्यों एक स्टेप बढ़ा रहे हो। तो dx by dy क्या आ जाएगा? 1 upon sorry x upon two x square plus one, बस इतना ही आंसर है फोर्थ वाले का। ठीक है, हो गया अपना आंसर बच्चों। फिफ्थ वाला देखो, फिफ्थ वाला आई थिंक लास्ट है, फिफ्थ लास्ट है, क्या बात है। चलो y is equal to, y is equal to x log x, इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूं विथ रिस्पेक्ट टू x। तो y का क्या आ जाएगा बच्चों? Y का आ जाएगा dy by dx, यहाँ पे u into v apply होगा तो x आ जाएगा बाहर, log x का आ जाएगा 1 upon x plus log x आ जाएगा बाहर, x का आ जाएगा 1, x बाहर log x का 1 upon x plus log x बाहर, x का डेरिवेटिव 1। आई थिंक यहाँ पे x और x कैंसिल आउट हो जाएगा, ये x और ये x कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मुझे dy by dx मिल जाएगा 1 प्लस log x। फिर क्या बोलूंगा? फिर बोलूंगा कि we know that your dx by dy is equal to 1 upon dy by dx। Value put करो और आपका आंसर आ जाएगा dx by dy is equal to 1 upon 1 plus log x। हो गया आपका आंसर। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया रहेगा, सब कुछ समझा रहेगा। सब कुछ अगर अच्छे से समझा है बच्चों तो इसी तरीके से आगे का भी कंटेंट समझता रहेगा। कोई टेंशन मत लो, भरोसा रखो, खुद पे भरोसा रखो, आप 90 प्लस आराम से जा सकते हो। अच्छे बच्चे हो, ऑलरेडी मैथ्स अच्छा है तो आराम से 95 तो आराम से आएगा। धीरे धीरे प्रोग्रेस होता है, ये नहीं कि 50 60 वाले रेंज में हो तो डायरेक्टली 90 प्लस आ जाओगे, इंतजार करो, 50 60 वाले हो तो 70 पहुंचो, 80 पहुंचो, आराम से होएगा। maths 2 में जो डर है वो डर निकाल दो, मेरे ऊपर भरोसा करो, सब कुछ समझेगा। अगर सब कुछ समझता है तो डेरिवेटिव हो चाहे इंटीग्रेशन हो, टेंशन किस चीज का है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहां पे क्वेश्चन नंबर 3 के आगे के क्वेश्चंस करेंगे। Thank you. Derivative कैसे निकालते हैं वो सीखे हैं, अगर आप पिछला वीडियो देखे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा बच्चों। dx by dy क्या होता है, 1 अपॉन dy by dx होता है, ये चीज हमने पढ़ा है। और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का डेरिवेटिव, जैसे साइन इनवर्स x का डेरिवेटिव होता है 1 अपॉन रूट में 1 minus x square. Cos inverse का क्या होता है, कॉस इनवर्स का होता है माइनस वन अपॉन रूट में 1 minus x square. Tan inverse का क्या होता है, टैन इनवर्स का होता है 1 अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर। ये फॉर्मूलाज आपको याद करने बच्चों, पिछले लेक्चर में फॉर्मूला लिखाया था, जस्ट एक बार रिवाइज करा रहा हूँ। ये कॉट इनवर्स का मतलब साइन का जो है वही फॉर्मूला कॉस का माइनस के साथ, टेन का जो है वही फॉर्मूला कॉट का है माइनस के साथ, और सेक इनवर्स का जो फॉर्मूला है वही फॉर्मूला आपका कोसेक का है माइनस के साथ, ठीक है। Cosec inverse minus one upon x root में एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये छह फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों, क्योंकि ऑलरेडी अपना कंसेप्ट तो हुआ ही है। क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन क्या है, find the derivative of the inverse of the following functions and also find their values at the points indicated against them. Question number 2 अगर आपको आता है तो ये क्वेश्चन इजीली कर लोगे। फर्क क्या है, वहां पे x का सेपरेट वैल्यू, एक पर्टिकुलर वैल्यू नहीं दिया था, यहाँ पे एक वैल्यू दिया है और कोई डिफरेंस नहीं है बच्चों। देख लो, देख लो कितना सिंपल क्वेश्चन है। First one, y is equal to x raise to five plus two x cube plus three x, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग चलते हैं, डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विद रिस्पेक्ट टू x। अपने को निकालना dx by dy है, ठीक है, डेरिवेटिव ऑफ इनवर्स निकालना है, तो पहले dy by dx निकालूंगा and with the help of that we will find dx by dy। तो इसको डिफ्रेंशिएट करता हूं तो y का क्या आ जाएगा बच्चों, y will become dy by dx, this is equal to x raised to 5 का आएगा 5 into x raised to 4, power आगे एक पावर कम, प्लस 2 बाहर, x cube का आएगा 3x square plus 3 बाहर, x का आ जाएगा 1। तो मुझे, मुझे dy by dx मिल जाएगा, मुझे dy by dx मिल जाएगा 5x raised to 4 plus 6x square plus 3, 5x raised to 4 plus 6x square plus 3। अपने को dx by dy निकालना है at x is equal to 1 ना, तो पहले इसकी वैल्यू निकाल लो चाहिए तो dy by dx At x is equal to one. मतलब करोगे क्या, ये जो आपका आंसर आया है ना, उसी आंसर में x के प्लेस पे वन पुट कर दो, तो ये हो जाएगा this is equal to five into one raise to four plus six into one का स्क्वायर प्लस थ्री। तो ये कितना हो जाएगा, five plus six plus three मतलब फोर्टीन हो जाएगा। फिर हमको क्या करना था, हमको dx by dy पूछा था at x is equal to one. जब x की वैल्यू वन रहेगी उस पर्टिकुलर टाइम पे dx by dy निकालना है। तो ये आ जाएगा this is equal to one upon dy by dx at x is equal to one. तो ये हो जाएगा वन अपॉन इसकी वैल्यू कितने आई है, फोर्टीन। हो गया हमारा फाइनल आंसर। देखो एकदम बच्चे लोग का क्वेश्चन है, ऐसा ही है, ऐसा ही है आपका सेकंड वाला, थर्ड वाला, फोर्थ वाला, फटाफट करते हैं बच्चों, टाइम वेस्ट नहीं करते ज्यादा। ये आपका क्वेश्चन हो गया, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, e raise to x plus three x plus two. इसको मैं अगर डिफ्रेंशिएट कर दिया बच्चों विथ रिस्पेक्ट टू x, तो y का क्या आ जाएगा, dy by dx. This is equal to e raise to x का आएगा e raise to x plus three constant है बाहर, x का derivative one plus two is pure constant, बिना x का उसका डेरिवेटिव जीरो, तो e raise to x plus three मिल गया। उसके बाद क्या बोला था, at x is equal to zero बोला है ना, तो dy by dx at, at x is equal to zero, तो ये हो जाएगा e raise to zero plus three, anything raise to zero is one, ठीक है, तो ये हो जाएगा one plus three and one plus three कितना, फोर मिल गया। फिर क्या बोलेंगे, देयरफॉर आपका dx by dy at x is equal to zero, at x is equal to zero, तो ये हो जाएगा one upon dy by dx at x is equal to zero, so this is equal to one upon four. हो गया आपका आंसर, समझा? एकदम सिंपल है, एकदम simple. E raise to x का ई रेस टू एक्स। हाँ, एक और ऑप्शन है बच्चों, मतलब आप ये बीच में ये वाला सेक्शन नहीं करना चाहते हो तो भी चलेगा। कैसे करोगे, पहले dy by dx निकाल लिया, तो यहां से मुझे dx by dy क्या मिलेगा, यहां से मुझे dx by dy क्या मिलेगा, one upon e raise to x plus three, one upon dy by dx, बराबर। और यहां पे मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट करूंगा तो भी चलेगा, दोनों, दोनों बात एक ही है, दोनों का बात एक ही है, ठीक है। ये पिछले क्वेश्चन में भी कर सकते थे, आगे वाले क्वेश्चन में भी कर सकते हो, दोनों मेथड चलेगा, दोनों मेथड आपको फुल मार्क्स दिलाएंगे। Next question, y is equal to three x square plus two log of x cube. तो सबसे पहला काम, सबसे पहला काम, ये लॉग है ना, यहाँ पे लॉग है, ये पावर को आगे बुलाएगा कि नहीं बुलाएगा, ठीक है, भले वो एक्स क्यूब करके लिखा हो लेकिन पावर को आगे बुलाएगा। तो पावर अगर आगे आएगा बच्चों तो ये क्या आ जाएगा, three x square, three x square plus two, ये पावर अगर आगे आएगा तो टू इंटू थ्री हो जाएगा ना, तो टू इंटू थ्री कितना होता है, सिक्स होता है, तो हो जाएगा सिक्स लॉग एक्स। अब इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूं With respect to x. तो y का हो जाएगा dy by dx, three x square का हो जाएगा सिक्स एक्स, यहाँ पे सिक्स बाहर, log x का हो जाएगा one upon x, log x का हो जाएगा वन अपॉन एक्स, तो ये आ गया। Therefore dy by dx at x is equal to 1, so this will be 6 into 1 plus 6 upon 1, that will be 12। ये dy by dx आ गया। फिर बोलने का कि हमको पता है कि dx by dy क्या होता है, ये होता है 1 upon dy by dx at x is equal to 1, तो यहाँ पे भी आ जाएगा at x is equal to 1, ठीक है, at x is equal to 1, तो ये हो जाएगा 1 अपॉन, यहाँ पे क्या है 12, तो आपका आंसर आ जाएगा 1 अपॉन ट्वेल्व। हो गया अपना आंसर, समझ गए। चलो फोर्थ वाला देखो, सिंपल है हाँ बच्चों, फटाफट करते एकदम। फोर्थ वाला y is equal to sine of x minus two plus x square, तो इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूं विथ रिस्पेक्ट टू x, तो देखो y का हो जाएगा dy by dx, this is equal to, यहाँ पे मेन कौन है बच्चों, साइन है, तो साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, साइन का डेरिवेटिव कॉस होता है, तो कॉस ऑफ एंगल आ जाएगा। बाद में ये एंगल है x minus two, x का डेरिवेटिव वन और माइनस टू का जीरो, तो लिख के मतलब नहीं है, प्लस टू एक्स, ये हो गया dy by dx। अभी x is equal to two पे ना, therefore dy by dx at x is equal to 2, this is equal to cos of 2 minus 2 ना, तो 2 minus 2 मतलब 0, तो cos 0 plus 2 into 2, cos 0 होता है 1 प्लस 2 into 2 मतलब 4, और 1 प्लस 4 मतलब कितना, 5। तो ये मुझे dy by dx मिला, लेकिन हमको ये नहीं पूछा है, हमको क्या पूछा है, हमको dx by dy का वैल्यू पूछा है। तो ये आ जाएगा आपका dx by dy at x is equal to 2, ये हो जाएगा 1 अपॉन, ये हो जाएगा 1 upon dy by dx at x is equal to 2, so this will be 1 upon, इसकी वैल्यू क्या है 5, तो ये हो जाएगा 1 अपॉन 5। हो गया आपका फोर्थ वाला भी, मतलब क्वेश्चन नंबर 3 पूरा हो गया। देखिए कितना फटाफट हो गया। क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं, ये भी बच्चे लोग का ही क्वेश्चन है, खाली लिखने का यहाँ पे तरीका अलग हो गया है, लिखने का तरीका y को ये बोल दिया और यहाँ पे f इनवर्स का मतलब घुमा फिरा के बात पता है क्या है, जो पिछला क्वेश्चन था ना वही है और कुछ नहीं, जरा ध्यान देना। F ऑफ एक्स दिया ना, ये ये अपने को f ऑफ एक्स दिया, तो ये क्या आ जाएगा f डैश एक्स, मतलब डेरिवेटिव किया तो एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, एक्स का डेरिवेटिव 1 और माइनस टू का डेरिवेटिव 0, ये एफ डैश आ गया। अब एफ डैश 0 निकाल के फिर उसको रेसिप्रोकेट करो तो मिलेगा, या फिर यहाँ से मतलब दो ऑप्शन है, या तो आप एफ इनवर्स एक्स निकालो उसके बाद जीरो पुट करो, या फिर जो अभी मैं करा रहा हूँ स्क्रीन पे वो कर लो।
ये क्या आ जाएगा देखो, एफ डैश ऑफ जीरो, ये पता है क्या आ जाएगा, थ्री इंटू जीरो का स्क्वायर प्लस वन, तो जीरो का square zero, zero into three zero, zero plus one is one, मतलब f dash of zero is equal to one मिल गया। एफ इनवर्स फिर बोलने का कि वी नो दैट, क्या पता है अपने को कि एफ इनवर्स ऑफ एक्स जो होता है ना वो होता है one upon, sorry f inverse of x नहीं, एफ इनवर्स का डेरिवेटिव, एफ इनवर्स का डेरिवेटिव, ये डैश मतलब डेरिवेटिव, तो एफ इनवर्स का जो डेरिवेटिव होता है वो होता है one upon f dash of x, मतलब ये आपका dy by D x है, ये आपका d x by d y है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को क्या मिल जाएगा, एफ इनवर्स का डेरिवेटिव और एक्स के जगह पे क्या जीरो, तो यहाँ पे आ जाएगा one upon f dash of zero, मतलब I have replaced this x with zero, और कुछ नहीं, एक्स के जगह पे जीरो पुट किया। एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू पता है अपने को, f dash of zero one है ना, तो हो जाएगा one upon one which is equal to one, which is equal to हो गया बस। क्वेश्चन नंबर फोर ऐसे ही। क्वेश्चन नंबर फाइव में भी दो क्वेश्चन है बच्चों, देखो दो क्वेश्चन है, एकदम सेम है, एकदम सेम। जैसा पहला अगर कर लिया तो दूसरा नहीं करेंगे ना तो भी चल जाएगा। क्यों नहीं चल जाएगा अभी समझेंगे। फर्स्ट वाला देखो, फर्स्ट वाला क्या बोला है, यूजिंग डेरिवेटिव। हमको पता है, हम अगर maths वन का चैप्टर नंबर थ्री पढ़े हो या पढ़ोगे जब, तो वहां से आइडिया लग जाएगा कि tan inverse x plus cot inverse x pi by two होता है, sec inverse x plus cosec inverse pi by two होता है, और sine inverse x plus cos inverse x भी पाई बाय टू होता है। तो अपने को दो दिया है और एक नहीं दिया हुआ है, ठीक है। ये लेफ्ट वाले को अपन लोग बोल देते हैं एफ ऑफ एक्स, लेफ्ट को क्या बोल देते हैं एफ ऑफ एक्स, तो ये हो जाएगा tan inverse x plus cot inverse x. इसको मैंने बोल दिया इक्वेशन नंबर वन। अब मैं क्या करता हूं, इसको डेरिवेटिव कर देता हूं, मतलब डिफ्रेंशिएट कर देता हूं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। जैसे मैंने डेरिवेटिव किया एफ ऑफ एक्स का एफ डैश एक्स हो गया क्या? हाँ सर हो गया। टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है? टेन इनवर्स एक्स का होता है one upon one plus x square. Cot inverse का क्या होता है? Minus one upon one plus x square. Sir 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 एक बात बोलूं सर, ये देखो दोनों सेम है माइनस के साथ, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। जैसे ही कैंसिल हुआ तो बचा कौन? सर कोई नहीं बचा। अगर कोई नहीं बचा इसका मतलब कौन बचा? अगर कोई नहीं बचा इसका मतलब कौन बचा बच्चों? जीरो। कौन बचा? जीरो।
जीरो। किसका डेरिवेटिव जीरो होता है सोचो। एफ डैश एक्स अगर जीरो मिल रहा है तो f dash x zero, zero किसका डेरिवेटिव? सर कांस्टेंट का डेरिवेटिव होता है। देयरफॉर मुझे पता चल गया कि f of x is a constant function. मुझे यह पता चल गया कि f of x constant function है। कांस्टेंट फंक्शन बोले तो जो एक्स के बदलने पे जिसकी वैल्यू ना बदले। अगर एक्स चेंज होता है, अगर एक्स चेंज होता है तो उस फंक्शन की वैल्यू चेंज नहीं होनी चाहिए। ऐसे फंक्शन को ही हम लोग क्या बोलते हैं? कांस्टेंट फंक्शन बोलते हैं। इसका मतलब जो मैंने अभी बकबक किया, क्या बकबक किया? एक्स की वैल्यू मैं अगर बदलते बैठूंगा तो ये फंक्शन नहीं बदलेगा, यही मैंने बोला ना। तो इसका मतलब अगर मैं एक्स के जगह पे जीरो पुट कर दूं तो भी चलेगा, वन पुट कर दूं तो भी चलेगा, रूट थ्री पुट कर दूं चलेगा, जो भी पुट करूंगा हमेशा आपका एफ ऑफ एक्स सेम मिलेगा। जैसे एक, एक एग्जांपल, एक एग्जांपल अगर मैं जीरो पुट कर दिया तो tan इनवर्स जीरो जीरो हो जाएगा, cot inverse zero pi by two आएगा, दोनों ऐड कर दूंगा तो पाई बाय टू मिलेगा। वन पुट कर दिया, tan inverse one pi by four, cot inverse one pi by four, forty five forty five, forty five plus forty five ninety, pi by two, दोनों बार पाई बाय टू मिला। रूट थ्री पुट करके देखो, tan inverse root three sixty मतलब pi by three, cot inverse root three मतलब thirty, pi by six, pi by three plus pi by six is also a pi by two. मतलब घुमा फिरा के हर बार क्या आ रहा है, पाई बाय टू आ रहा है। इसका मतलब अब मैंने तीन एग्जाम्पल पुट करके बताया, बोल के ना, लिख के थोड़ी उतना देना है, कोई भी एक पुट करो। तो from equation one, from equation one when your x is equal to कोई भी रूट थ्री पुट करो, जीरो पुट करो, वन पुट करो, कुछ भी पुट करो, मैं वन के साथ जा रहा हूं क्योंकि वैल्यू तो पता ही है। वन पुट किया तो क्या आ जाएगा आपका एफ ऑफ वन आ जाएगा tan inverse of one plus cot inverse of one. Tan inverse one मतलब फोर्टी फाइव, तो एफ ऑफ वन आएगा पाई बाय फोर और कॉट इनवर्स ऑफ वन मतलब भी फोर्टी फाइव, तो ये भी आएगा pi by four. Forty five plus forty five ninety, ninety, F of one ninety, ninety मतलब पाई बाय टू। तो f of one pi by two हो रहा है, एफ ऑफ जीरो भी पाई बाय टू होगा, कांस्टेंट है ना, तो ये भी तो कांस्टेंट है। इसका मतलब क्या मैं बोल सकता हूं कि एफ ऑफ एक्स हमेशा पाई बाय टू रहेगा फॉर ऑल एक्स, हर एक एक्स के लिए ये पाई बाय टू रहेगा। क्यों ऑल एक्स लिखा मैंने, यहां पे नहीं लिखा है, क्यों लिखा? क्योंकि tan इनवर्स और कॉट इनवर्स जो है वो हर एक एक्स के लिए एग्जिस्ट होएगा ना आपका, ठीक है। और वैसे नहीं दिया है कुछ, काफी है फॉर ऑल एक्स, अगर कुछ कंडीशन है तो कंडीशन भी खाली वो कैसा पाई बाय टू का मल्टीपल नहीं चलेगा उधर। एक काम करो, कुछ नहीं दिया है तो मत ही लिखो, नहीं तो वहां पे आपको फिर डिफाइन करना पड़ेगा। एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू देखोगे तो रहेगा। पाई बाय टू का ऑड मल्टीपल नहीं चलता है ना tan इनवर्स को, ठीक है, तो ये हो गया आपका f of x pi by two. हम्म, अभी, अभी, अभी एफ ऑफ एक्स की वैल्यू पाई बाई टू जो मिली है बच्चों, इसी को अगर मैं, इसी को अगर मैं इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देता हूँ तो क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा मेरे को, मुझे मिल जाएगा tan inverse of x plus cot inverse of x, ये आ जाएगा पाई बाई टू, ये आ जाएगा पाई बाई टू। समझ गया? ये फर्स्ट हुआ। डिक्टो सेकंड वाला है, मैंने आप लोगों का टाइम बचाने के लिए पहले ही सॉल्व कर लिया है। देखो f of x sec inverse plus cosec inverse, derivative कर लिया तो डेरिवेटिव किया तो सेक इनवर्स का derivative one upon x into root में एक्स स्क्वायर माइनस वन, और कोसेक इनवर्स का क्या आ जाएगा one upon minus one upon x into root में एक्स स्क्वायर माइनस वन, बराबर। दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे तो क्या बचेगा, जीरो बचेगा। तो एफ ऑफ एक्स एक कांस्टेंट फंक्शन है। अगर f of x constant function है तो कुछ भी पुट करो, तो एक्स की जगह पे वन पुट कर दिया, वन पुट कर दिया तो ये आया। सेक वन कब होता है, जीरो पे होता है, और कोसेक वन कब होता है, पाई बाय टू पे होता है, तो ऐड करके पाई बाय टू हो गया। यहाँ पे कंडीशन क्यों लिखा है, क्योंकि ऑलरेडी लिखा है। और वो कैसा है, ये जो है ना, ये, ये लिखने का मतलब क्या है, ये जो, अ, सेक इनवर्स एक्स और कोसेक इनवर्स एक्स, ये तभी एग्जिस्ट होंगे जब एक्स की वैल्यू वन से ग्रेटर या इक्वल होगा। ठीक है, समझ गए बच्चों? आपका क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया, क्वेश्चन नंबर फोर हो गया और, और क्वेश्चन नंबर फाइव तक हो गया। अब करना है अपने को क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो चलो वो भी देख लेते हैं। सो देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स का फर्स्ट वाला क्या लिखा है question, differentiate the following with respect to x. First one, let y is equal to tan inverse of log x। अब हम लोग ने जो फॉर्मूला पढ़ा ना आज का, रिवाइज किया ना फर्स्ट पेज पे, ये फॉर्मूला अपना काम आएगा। क्या, tan इनवर्स का डेरिवेटिव होता है one upon one plus x square, और अपना जो बेसिक कंसेप्ट है ना, इसके बाद में x का डेरिवेटिव होता है, वो कंसेप्ट आगे भी चलता रहेगा। ठीक है, याद रखना, वो कंसेप्ट आगे भी चलता रहेगा। देखो यहाँ पे मेन कौन है, फिलहाल यहाँ पे मेन tan इनवर्स दिख रहा है, तो tan इनवर्स का डेरिवेटिव सबसे पहला, सबसे पहला क्या लिख लेंगे हम लोग, इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विथ रिस्पेक्ट टू x। तो y का हो जाएगा dy by dx, y का हो जाएगा dy by dx, इसका tan इनवर्स में है तो tan इनवर्स का क्या आ जाएगा, one upon one plus x square, one upon one plus x square, x की वैल्यू क्या है log x, तो one upon one plus log x का होल स्क्वायर। tan इनवर्स का काम हो गया, इनटू Into d by d x of tan inverse का काम हो गया तो ब्रैकेट का, दैट इज लॉग एक्स का डेरिवेटिव आ जाएगा। अब ये क्या हो जाएगा, therefore, therefore dy by dx is equal to 1 upon 1 plus log x का होल स्क्वायर इनटू इसका log x का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, 1 अपॉन x। बस हो गया डेरिवेटिव, बस उसी को अच्छे से लिख लो। क्या आ जाएगा बच्चों, dy by dx is equal to 1 upon x into 1 plus log x का होल स्क्वायर, log x का स्क्वायर हो गया आंसर। याद रखना, याद रखना ये वाला पावर आगे नहीं आता है, x का सिर्फ पावर रहता है ना, वो आगे आता है। हो गया हमारा आंसर, फर्स्ट वाला क्वेश्चन खत्म। आ जाते हैं सेकंड वाला। सेकंड वाले में हमको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। पहला चीज की कोसेक इनवर्स का डेरिवेटिव पता होना चाहिए। कोसेक इनवर्स x का डेरिवेटिव होता है minus one upon x into root में एक्स स्क्वायर माइनस वन। ये फॉर्मूला हमको यहाँ पे यूज करना है। एक्स के जगह पे एक्स नहीं है, एक्स के जगह पे e raise to minus x है। इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, इसको मैं अगर डिफ्रेंशिएट करता हूं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो y का हो जाएगा dy by dx और कोसेक इनवर्स हो जाएगा minus one upon x into root में x square minus one into, into हर फॉर्मूला में d by d x of x सोचना है, मतलब यहां पे भी d by d x of angle सोचना है, d by d x of this bracket, ये ब्रैकेट सोचना है, ठीक है। ये एज इट इज रखो, minus one upon e raise to minus x into root में ये कौन है, ये है e raise to minus two x minus one into, into e raise to minus x का क्या आ जाएगा, e raise to minus x into minus one. कैसे, ई रेस टू एक्स का क्या होता है, ई रेस टू एक्स खुद आता है, बाद में पावर का डेरिवेटिव होता है, तो पावर का डेरिवेटिव माइनस वन आ जाएगा। आई थिंक यहाँ पे आपका e raise to minus x, e raise to minus x cancel हो जाएगा। जैसे वो दोनों कैंसिल हुए अपना काम आगे बढ़ाओ, ये हो जाएगा माइनस ऑफ माइनस प्लस, दोनों माइनस भी संभाल लिए एक दूसरे को। यहाँ पे बचा वन अपॉन रूट में e raise to minus two x, मतलब क्या, one upon e raise to two x, minus है ना, माइनस है मतलब वन अपॉन हो जाएगा। यहाँ पे कर दो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा वन अपॉन रूट में one minus e raise to two x whole upon e raise to two x, ठीक है। ये e raise to two x root के जब बाहर आएगा, ये e raise to two x जब रूट के बाहर आएगा तो क्या आएगा पता है, ये हो जाएगा वन अपॉन रूट में one minus e raise to two x whole upon, ये e raise to two x root के बाहर आ जाएगा तो ई रेस टू एक्स बचेगा। क्या बचेगा, ई रेस टू एक्स। अब डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर कहां जाता है, न्यूमरेटर में, इसलिए ये आ जाएगा e raise to x upon root में one minus e raise to two x, one minus e raise to two x. आप लोग अच्छे से देख लो बच्चों, मुझे लगता है हर एक स्टेप समझा होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े, थर्ड वाला देखो, y is equal to cot inverse of x cube, इसको डिफ्रेंशिएट कर देता हूं मैं, differentiate y with respect to x। y का हो जाएगा आपका dy by dx, cot inverse हो जाएगा minus one upon one plus x square. Tan inverse का डेरिवेटिव क्या होता है, tan इनवर्स का derivative one upon one plus x square होता है, तो कॉट इनवर्स का आएगा minus one upon one plus x square, x के जगह पे एक्स क्यूब है, कॉट इनवर्स का काम हो गया। अब उसके ये ब्रैकेट का डेरिवेटिव होगा, मतलब d by d x of x cube होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे dy by d x क्या मिल जाएगा, मुझे dy by d x मिल जाएगा minus one upon one plus x raise to six, x cube का डेरिवेटिव आएगा थ्री एक्स स्क्वायर, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव क्या, थ्री एक्स का स्क्वायर, थ्री एक्स स्क्वायर इधर आ गया, तो आपका, आपका dy by d x हो जाएगा बच्चों minus three x square upon one plus x raise to six, ठीक है। तो इसी, इसी के जैसा अपना सब क्वेश्चन देख लो, तीन क्वेश्चन मैंने करा है, कॉट इनवर्स ये भी है, बाकी सब आप चाहते हो, आपको लगता है कि आपसे हो सकता है तो बिंदास आप ट्राई कर सकते हो वीडियो रोक के, ठीक है। जहां भी मन करा, कॉन्फिडेंस बढ़ा, वीडियो रोको और खुद से सॉल्व करो बच्चों, तो ही, तो ही आपका मैथ्स जो है वो बेस्ट हो पाएगा, ठीक है। तो y is equal to cot inverse of four raise to x, इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं विथ रिस्पेक्ट टू x, तो y का आ जाएगा dy by dx, cot inverse का आ जाएगा minus one upon one plus x square, minus one upon one plus x square into derivative of four raise to x, derivative of bracket, तो हो जाएगा minus one upon one plus four raise, power का पावर मल्टीप्लाई होता है तो एक्स इंटू टू हो जाएगा two x into four raise to x, a raise to x का क्या होता है, a raise to x log a होता है, बस हो गया answer, minus four raise to x log four whole upon one plus four raise to two x, हो गया अपना आंसर फोर्थ वाले का, ठीक है। आगे बढ़ते बच्चों, फिफ्थ वाला, y is equal to tan inverse of root x, इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं विथ रिस्पेक्ट टू x तो y का हो जाएगा आपका dy by dx, tan inverse का क्या होता है one upon one plus x square, तो हो जाएगा one upon one plus x का स्क्वायर इनटू इसका derivative, derivative of that bracket, ठीक है, तो ये हो जाएगा one upon one plus x into root x का डेरिवेटिव क्या आएगा one upon two root x, बराबर, तो ये हो जाएगा one upon two root x into one plus x. हो गया अपना आंसर, इतना ही आंसर, समझ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। सिक्स वाला, let y is equal to sine inverse of root में one plus x square upon two. Sir ये तो ब्रैकेट थोड़ा खतरनाक दिख रहा है, है थोड़ा सा तो है, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का, अपन है उसके लिए। डिफ्रेंशिएट कर देने का विथ रिस्पेक्ट टू x, तो y का क्या हो जाएगा dy by dx। थोड़ा अच्छे से ध्यान देना बच्चों, अच्छे से। साइन इनवर्स का डेरिवेटिव क्या होता है वन अपॉन रूट में one minus x square, sine inverse x का डेरिवेटिव होता है वन अपॉन रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर, वही x के जगह पे ये ब्रैकेट जो है ना वो लिखने का, तो हो जाएगा वन अपॉन रूट में one minus x square, one upon root में वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो ये उसका हो गया। बाद में ब्रैकेट का भी डेरिवेटिव होता है ना, तो into d by d x of this bracket which is root में one plus x square upon two. ये होल स्क्वायर जो है ये रूट को कैंसिल करेगा, करेगा, कर देते हैं वन अपॉन रूट में वन माइनस रूट और होल स्क्वायर सब कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कौन one plus x square whole upon two बचेगा। मतलब रूट और होल स्क्वायर एक दूसरे को कैंसिल आउट किया। यहां पे, यहां पे अगर मैं अच्छे से देखूं तो ये रूट टू एक कांस्टेंट है, प्योर कांस्टेंट नहीं, कांस्टेंट, बाहर बुला लो, वन अपॉन रूट टू को बाहर बुला लो। अब बचा कौन, डेरिवेटिव ऑफ दिस रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो यहां पे मेन कौन है, मतलब यहां पे कौन बचा आपका, रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर बचा ना, उसका डेरिवेटिव करना है। तो मेन कौन है उधर, मेन है आपका रूट, तो रूट का डेरिवेटिव क्या होता है one upon two root x, root का डेरिवेटिव होता है one upon two root x. Root का काम हो गया, अब क्या आएगा, अब आएगा derivative of one plus x square, ठीक है। क्या क्या देख लो, यहाँ पे होल स्क्वायर और रूट गैप किया, यहाँ पे रूट टू बाहर लिया, ऊपर न्यूमरेटर में रूट बचा है उसका derivative one upon two root और बाद में उसका डेरिवेटिव, तो ये हो जाएगा वन अपॉन कंप्लीट रूट में two minus one, cross multiply होगा ना, तो two minus one minus x square whole upon, whole upon two into one upon root two into one upon two root में one plus x square into one का डेरिवेटिव जीरो और एक्स का डेरिवेटिव टू एक्स, ठीक है।
So this is equal to, this is equal to, ये रूट टू को मैं ऊपर भेज देता हूं। ये देखो डिनोमिनेटर में रूट है ना, रूट सेपरेट अगर किया तो रूट टू चला जाएगा ऊपर, मतलब न्यूमरेटर में। यहाँ पे टू माइनस वन मतलब वन, और माइनस क्या है, एक्स स्क्वायर है, इनटू ये आ जाएगा one upon root two into यहाँ पे, यहाँ पे जो बचा उसको लिख लेता हूं, फिर एक साथ कैंसिलेशन करता हूं। ठीक है, जो कट होता है उसको कट कर डालो। कौन कौन कट हो रहा है देखो, रूट टू, रूट टू को कट किया, टू, टू को कट किया। अब जो बचा उसको लिख लो चुपचाप, जो बचा उसको लिख लो। क्या बचेगा देखो, एक्स बचा अपॉन डिनोमिनेटर में अगर मैं रूट कॉमन लेता हूं तो मुझे क्या बताएगा, क्या बचेगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर और वन प्लस एक्स स्क्वायर बचेगा। डिनोमिनेटर में a minus b a plus b दिख रहा है, a minus b a plus b होता है a square minus b square, a square minus b square मतलब ये हो जाएगा रूट में ए स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर मतलब एक्स रेज टू फोर, तो ये हो जाएगा एक्स अपॉन रूट में one minus x raise to four. हमारा हो गया कौन सा, सिक्स वाला ना, सिक्स वाले का आंसर कंप्लीट। ठीक है, ये आ गया सेवेंथ वाला। क्या है, y is equal to cos inverse of one minus x square. तो cos inverse का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस वन अपॉन रूट में one minus x square, cos inverse है ना, माइनस वन अपॉन रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो इसका डेरिवेटिव क्या आ जाएगा बच्चों, डिफ्रेंशिएट अगर मैं कर देता हूं इसको विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो y का क्या आ जाएगा, dy by D x आ जाएगा, y का dy by dx आ जाएगा। Cos inverse का क्या हो जाएगा, cos inverse का हो जाएगा आपका माइनस वन अपॉन रूट में वन माइनस एक्स का स्क्वायर। ये cos inverse का डेरिवेटिव है, फिर ब्रैकेट का डेरिवेटिव, वन का डेरिवेटिव, अच्छा ठीक है लिख देता हूं d by d x of one minus x square, ज्यादा शॉर्टकट नहीं मारना चाहिए। ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन रूट में वन माइनस, इसका होल स्क्वायर अप्लाई किया तो a square minus two a b plus b square, a square minus two a b plus b square, ये हो गया। इधर पे क्या आ जाएगा, वन का डेरिवेटिव जीरो और माइनस एक्स स्क्वायर का हो जाएगा माइनस टू एक्स, माइनस का माइनस बोले तो plus two x into one two x, तो ये हो जाएगा two x whole upon root में वन माइनस वन कैंसिल हो गया, वन माइनस वन कैंसिल हो गया, क्या बचा, टू एक्स का स्क्वायर बचेगा और minus x raise to four बचेगा। देखो one minus one cancel, minus अंदर गया, माइनस का minus plus two x square, minus का plus minus x raise to four. Denominator में कुछ कॉमन आ रहा है, डिनोमिनेटर में कुछ कॉमन आ रहा है, आएगा। क्या कॉमन आएगा? एक्स स्क्वायर कॉमन आएगा, रूट के अंदर ही आएगा, ठीक है, एक्स स्क्वायर कॉमन आएगा। बचेगा क्या? Two minus x square. X square root के बाहर जाएगा तो एक्स बन के जाएगा, एक्स बन के गया, क्या बचा रूट में? Two minus x square. I think यहाँ पे एक्स और एक्स जो है वो कैंसिल हो जाएगा। जब दोनों कैंसिल हो गया तो बचा क्या? टू अपॉन रूट में टू माइनस एक्स स्क्वायर। क्या बचा बच्चों देख लो, टू अपॉन रूट में टू माइनस एक्स का स्क्वायर, ठीक है। सेवेंथ वाला हो गया ना, एट्थ वाला देखो, एट्थ वाला और कितने क्वेश्चन है बच्चों टोटल? दस है, एट नाइन टेन, ठीक है, फटाफट होने हो जाएगा। Y is equal to sine inverse of x raise to three by two, तो मेरे को यहाँ पे dy by D x क्या मिलेगा? साइन इनवर्स का वन अपॉन रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर होता है, तो इसका आ जाएगा वन अपॉन रूट में वन माइनस एक्स का square into derivative of that bracket, ठीक है, होल स्क्वायर। ये पावर का पावर मल्टीप्लाई होगा, जब पावर का पावर मल्टीप्लाई होगा मतलब three by two, three by two into two, two two गए घूमने, बचा कौन? थ्री, तो हो जाएगा एक्स का क्यूब। क्या बचा? एक्स का क्यूब, मतलब one minus x cube into x raise to three by two, मतलब पावर आगे एक पावर कम, मतलब पावर में माइनस वन, तो ये हो गया वन अपॉन रूट में one minus x cube into three by two into x raise to half. X raise to half बोले तो रूट एक्स, क्या सर क्या पूछ रहे हो, बराबर ना, थ्री बाई टू मतलब थ्री, ये है रूट एक्स और यहाँ पे है टू इंटू रूट में वन माइनस एक्स का क्यूब। ये हो गया आपका एट्थ वाला। दो ही क्वेश्चन बचा है, फटाफट देख लेते हैं। Cos cube of cos inverse x cube. तो बच्चों ये यहाँ पे chapter number three, maths one chapter number three का यूज है। ट्रिग्नोमेट्री बाहर और अंदर उसी का इनवर्स ऑफ एक्स, ये होता है एक्स। मतलब ये क्या लिखा है मैंने, ये मैंने लिखा है sine of sine inverse x, x होता है, cos of cos inverse x, x होता है, tan of tan inverse x, x होता है, सब लोग एक्स होते हैं, मतलब बाहर ट्रिगो अंदर उसी का इनवर्स, वो एक दूसरे को कैंसिल आउट करके क्या बचेगा, एक्स बचता है। तो वही कंसेप्ट यहाँ पे यूज होने वाला है, ध्यान देना। कैसे आप यूज करेंगे, y आ जाएगा, होल क्यूब ले लो बाहर, कौन सा क्यूब उठाया, ये वाला क्यूब, क्योंकि cos cube theta is nothing but cos theta का होल क्यूब, तो ये आ जाएगा cos of cos of x cube बराबर। Cos of, sorry, cos of cos inverse ना, cos of cos inverse of x cube का होल क्यूब, ये होल क्यूब, ये वाला क्यूब उठा लिया मैंने। कॉस और कॉस इनवर्स इस कंसेप्ट के हिसाब से कैंसिल आउट होके एक्स बचेगा, मतलब इधर कौन बचेगा, इधर बचेगा आपका एक्स क्यूब, एक्स क्यूब का होल क्यूब, ये वाला क्यूब, मतलब y मिल गया एक्स रेस टू नाइन। ये तो बच्चे लोग का क्वेश्चन हो गया, ये नहीं था, इधर दिमाग लगा, जब दिमाग लग के आ गया क्या बोलने का अभी। Dy by dx nine x raise to eight, झाला आपला आंसर। समझ गए, हो गया सिंपल एकदम, समझ गए बच्चों। Last question of this video and question number 6, ये कर लोगे खुद से, कर लोगे खुद से। क्या आ जाएगा, sine of sine inverse of root x whole raise to four. Sine और साइन इनवर्स गए घूमने, क्या बचा, रूट एक्स बचा, root x raise to four, root x raise to four मतलब रूट एक्स को चार बार मल्टीप्लाई करेंगे, जब दो बार मल्टीप्लाई होगा तो एक्स आएगा, तो ये एक्स स्क्वायर आएगा। या फिर ऐसा समझो ये एक्स रेस टू हाफ है, पावर में फोर है, हाफ और फोर कैंसिल होकर टू बचेगा, तो y is equal to x square बचा। इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूं विथ रिस्पेक्ट टू x, तो मेरा dy by dx मिल जाएगा टू एक्स। हो गया आपका आंसर, हो गया आपका question number 3, question number 4, question number 5 and question number 6। बच्चों वापस बताना चाह रहा हूं, वीडियो के भरोसे 90-95 नहीं मिलता है। वीडियो देखो और जो सीख रहे हो उसको लिख के प्रैक्टिस भी करो। एक दो क्वेश्चन देखो, बाकी सब क्वेश्चन जो है वो खुद से ट्राई मारो, और जो नहीं आता है जहां पे अटक रहे हो वो रिफर करो, ठीक है। ये नहीं कि मूवी देख रहे हैं, हाँ सर पढ़ा रहे हम पढ़ते बैठे। लेक्चर भी क्लासरूम में ऑफलाइन मोड पे भी जब क्लासरूम में बैठते हो तो बिना लिखे नहीं समझेगा, टीचर आएगा बोर्ड भरेगा, उससे काम नहीं होता। आपको, आपको गारंटी है 90 प्लस मिल जाएगा अगर आप सिस्टमेटिक वे में प्रैक्टिस करते हो तो। जो भी पढ़ रहे हो उसको लिख के भी सॉल्व किया करो, ठीक है। जहां मैं बोलता हूँ वीडियो पॉज करके आप सॉल्व कर सकते हो, मुझे भरोसा है आप लोग कर सकते हो, इसीलिए बोलता हूँ, ठीक है। कर लिया करो, कर लिया करो, और कुछ नहीं, ऐसी जैसे वीडियोस आ रहे हैं वो आते रहेंगे, चैप्टर खत्म हो जाएगा, आराम से पोर्शन भी हो जाएगा आप लोग का, और गारंटी है अच्छे से पूरा maths टू, जो लोग डर बना के रहते हैं ना कैलकुलस, कुछ डरने की बात नहीं है। बोर्ड का तो फिलहाल बात ही नहीं है, एमएचटी सीईटी में भी इतना डिफिकल्ट नहीं है। हाँ, जेई पॉइंट ऑफ व्यू देखोगे तो थोड़ा डिफिकल्ट पड़ता है, लेकिन board point of view, MHT CET point of view easy chapter है। खाली कैसा है, कंसेप्ट नहीं पता रहता है, सब सीख लोगे, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, जहां पे हम लोग इसी के आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। Thank you.